हेलो दोस्तों, मैं आप लोग को इस वीडियो में दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आप लोग Lenovo ThinkBook 14 Gen 2 और 15 gen 2 में आप लोग RAM upgrade कर सकते हैं, मैक्सिमम कितना अपग्रेड कर सकते हैं और 2.5 SATA हार्ड ड्राइव या SSD आप लोग अपग्रेड कर सकते हैं तो मैक्सिमम कितना अपग्रेड कर सकते हैं। और अगर आपको अपग्रेड करना है तो सिर्फ आपको S S D, S S D या hard drive 2.5 SATA purchase करने की ज़रूरत है, या उसके साथ में केबल या उसका केसिंग इसके अंदर है लैपटॉप के अंदर, तो वो सब हम लोग देखेंगे इसमें। ये देखिए, मैं इसमें जो RAM upgrade करने वाला हूँ वो RAM है eight G B, eight G B three two double zero megahertz वाली है, three two double zero megahertz वाली एट जी बी। आप लोग मैक्सिमम आप लोग इसमें चालीस जी बी अपग्रेड कर सकते हैं। जैसे कि स्लॉट जो खाली है उसमें मैक्सिमम आप लोग बत्तीस जी बी की बत्तीस जी बी का RAM लगा सकते हैं आप लोग। अगर आपका laptop four G B on board के साथ में आया है तो आप लोग छत्तीस जी बी मैक्सिमम होगा। अगर एट जी बी के साथ में आया है तो बत्तीस जी बी अगर आप एक्सटर्नल लगाते हैं, अलग से एडिशनल RAM लगाते हैं तो आप लोग का चालीस जी बी हो जाएगा। तो ये laptop ThinkBook 14 Gen 2 four G B के साथ में भी आता है ऑन बोर्ड और एट जी बी के साथ में भी आता है। जैसे कि अलग-अलग पार्ट नंबर के हिसाब से अलग-अलग उसका कॉन्फ़िगरेशन हो, हो जाता है। पार्ट नंबर के हिसाब से अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशन रहता है, जैसे कि I three, I five ऐसा है, आई सेवन है। तो इसी तरीके से आप लोग 15 में भी लगा सकते हैं, जैसे कि थिंक, ThinkBook 14, 15 gen 2 में आप लोग इसी तरीके से RAM upgrade कर सकते हैं। जैसे कि अगर फोर जी बी के साथ ऑन बोर्ड आया है आपके लैपटॉप में, अगर दिख रहा है कि फोर जी बी है तो आप लोग छत्तीस जी बी तक अपग्रेड कर सकते हैं। जैसे कि अगर RAM स्लॉट जो खाली है उसमें आप लोग बत्तीस जी बी का RAM एडिशनल लगा सकते हैं। और इस लैपटॉप में हम लोग ये देखेंगे कि, कि किस तरीके से हम लोग 2.5 SATA हार्ड ड्राइव या SSD आप लोग अपग्रेड कर सकते हैं। जैसे कि इस लैपटॉप में बहुत ऐसा होता है, ये लैपटॉप मॉडल हार्ड ड्राइव के साथ में भी आता है, ये laptop M point two N V M E के साथ में भी आता है। जैसे कि अलग-अलग पहले बताया, अलग-अलग पार्ट नंबर के हिसाब से अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशन रहता है। तो इस लैपटॉप में हमको पाँच सौ बारह जी बी का SSD मिला है, M point two N V M E, और बहुत सारे ऐसे पार्ट नंबर के साथ में आते हैं जिसमें हार्ड ड्राइव होता है। तो आप लोग अगर एन वी एम ई, अगर आपका लैपटॉप हार्ड ड्राइव के साथ में आया है तो आप लोग M point two N V M E double two double two eight zero वाली डायमेंशन वाली लेंगे। ये देखिए यहाँ पे SSD है, आप लोग डबल टू थ्री जीरो वाला भी लेंगे तो भी चलेगा, लेकिन यहाँ पे सही रहेगा डबल टू एट जीरो वाला डायमेंशन का लेंगे तो बड़े वाली SSD जो आती है वो लग जाएगा M point two N V M E.
और यहाँ पे देखेंगे हम लोग RAM upgrade करेंगे सबसे पहले। तो रैम का कॉन्फ़िग है three two double zero megahertz D D R four D D R four three two double zero megahertz वाली रैम है। तो आप इसमें फोर जी बी भी लगा सकते हैं, एट जी बी भी लगा सकते हैं, एट जी बी का रैम, फोर जी बी का रैम, सोलह जी बी का रैम और आप लोग बत्तीस जी बी का मैक्सिमम आप लोग बत्तीस जी बी तक का RAM upgrade कर सकते हैं इसमें। मतलब जो एडिशनल रैम होगा वो बत्तीस जी बी मैक्सिमम होगा। और ऑन बोर्ड है तो साथ में मिलके छत्तीस जी बी या चालीस जी बी बन जाएगा। तो अगर आपका laptop M point two N V M E के साथ में आया है और हार्ड ड्राइव नहीं लगी हुई है, two point five SATA hard drive नहीं लगा हुआ है या एस एस डी नहीं लगा हुआ, तो इस तरीके से आप लोग सिर्फ आपको two point five SATA hard drive या two point five SATA S S D मंगाने की ज़रूरत पड़ेगी। और बाकी इसका केसिंग केसिंग वायर कनेक्टर सब कुछ लेनोवो के साइड से आया हुआ है। ये देखेंगे इसमें एक डमी एक डमी हार्ड ड्राइव लगा हुआ है, जैसे कि प्लास्टिक का है शायद, ये डमी है। तो इसको हम लोग ओपन कर लेंगे। सेम इसी तरीके से जो मार्केट से हम लोग मंगाएंगे एस एस डी या hard drive two point five SATA hard drive, जो लैपटॉप वाली हार्ड ड्राइव आती है। अगर किसी को नहीं पता है कि 2.5 साटा, तो आप सिंपल ऐसे बोल देंगे जो हार्ड ड्राइव है, लैपटॉप वाली हार्ड ड्राइव है, वो लगा सकते हैं आप लोग। अगर आपका बजट उतना नहीं है तो आप लोग हार्ड ड्राइव लगाएंगे। अगर अच्छा आपके पास बजट भी है तो आप लोग S S D two point five SATA S S D लगाएंगे तो वो अच्छा रहेगा, थोड़ा और डेटा ट्रांसफ़र में और ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। जैसा ऑपरेटिंग सिस्टम वगैरह सब कुछ है तो तो M point two N V M E लगी हुई है। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसका एक डमी हार्ड ड्राइव लगा हुआ है, तो इसको हम लोग निकालेंगे। वायर भी है, कनेक्टर भी है, सब कुछ है। ये देखिए इस तरीके से आप लोग को मार्केट से सिर्फ एस एस डी या हार्ड ड्राइव मंगाने की ज़रूरत पड़ेगी, बाकी सब कुछ दिया हुआ है, केसिंग, कनेक्टर, वायर सब कुछ है। आप लोग इसमें मैक्सिमम जो two point five SATA hard drive है या एस एस डी है, मैक्सिमम आप लोग फोर टी बी तक, चार टी बी तक अपग्रेड कर सकते हैं। और ये जो है N V M E M point two N V M E double two eight zero वाली लग जाएगी और डबल टू थ्री जीरो वाली भी एस एस डी लगेगी। तो मैं उसका इन्फॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जाके वहाँ से परचेस कर सकते हैं। अमेजन का लिंक दे दूँगा, वहाँ से जाके परचेस कर सकते हैं आप लोग, या मार्केट में या आपका कोई नज़दीकी कंप्यूटर शॉप होगा वहाँ से भी परचेस कर सकते हैं आप लोग।
तो ये जो लैपटॉप था, मैं पार्ट नंबर भी दूंगा इसका डिस्क्रिप्शन में, तो आप लोग देख लेना कि इस पार्ट नंबर में इस लैपटॉप में क्या-क्या है, इस पार्ट नंबर के हिसाब से इस लैपटॉप में क्या-क्या है आप लोग देख सकते हैं। जैसे कि अगर पार्ट नंबर के हिसाब से देखा जाए तो पार्ट नंबर आप लोग का रैम चेंज रहेगा, प्रोसेसर चेंज रहेगा उसका, उसका विंडोज़ जो प्रीलोडेड है या डॉस है वो भी चेंज रहेगा, हार्ड ड्राइव है या SSD है, हार्ड ड्राइव SSD दोनों साथ में है वो भी अलग रहेगा। अगर पार्ट नंबर के हिसाब से देखा जाए तो सब अलग-अलग रहते हैं। अगर एक पार्ट नंबर जो मैं पार्ट नंबर दूंगा इस लैपटॉप का, तो वो, वो पार्ट नंबर आपका लैपटॉप का है, तो सेम सेम जो मेरे लैपटॉप में है सेम सेम आपके भी लैपटॉप में रहेगा। कि जैसे कि प्रीलोडेड विंडोज़ 10 आया हुआ है इस लैपटॉप में, और M point two N V M E पाँच सौ बारह G B eight G B RAM के साथ में, और two point five SATA hard drive लगाने का केसिंग और वायर कनेक्टर सब कुछ साथ में दिया हुआ है। ये देखिए इस तरीके से आप लोग फिट कर सकते हैं। मार्केट से सिर्फ आपको रैम और S S D two point five SATA hard drive या SSD मंगाने की ज़रूरत पड़ेगी, बाकी कुछ नहीं। ये देखिए इस तरीके से आप लोग फिट कर देंगे। और मैं आप लोग को सिर्फ बायोस में दिखाऊंगा कि बायोस में ये SSD डिटेक्ट हुआ या नहीं हुआ। जैसे कि ये डब्ल्यू डी वन टी बी का है, एक हज़ार जी बी, एक हज़ार जी बी और रैम एट जी बी के साथ में है तो एट एट आठ आठ सोलह हो जाता है, सिक्सटीन जी बी का रैम हो जाएगा। इस तरीके से आप लोग फिट कर देंगे। तो ऐसा नहीं सोचना कि मेरे लैपटॉप में SSD लगा हुआ है, हार्ड ड्राइव का जगह दिया हुआ है, विंडोज़ का स्टिकर है, आपके लैपटॉप में नहीं है, तो वो सब पार्ट नंबर का कमाल होता है कि पार्ट जो पार्ट नंबर अलग-अलग पार्ट नंबर होता है, अलग-अलग पार्ट नंबर के हिसाब से अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशन होता है। जैसे कि पार्ट नंबर हर एक, हर एक कंपोनेंट का पार्ट नंबर होता है कि ये पार्ट नंबर का ये है ये है, वो है। SSD भी पार्ट नंबर के हिसाब से आता है, रैम भी पार्ट नंबर में है, हार्ड ड्राइव या कुछ भी पार्ट नंबर के हिसाब से अगर मैचिंग करेंगे, कोई चीज़ परचेस करेंगे तो आपको सेम सेम मिल जाएगा। या आप सिर्फ लैपटॉप का मॉडल दे देते हैं तो सेम सेम नहीं आएगा। फिर भी अगर इसमें आप लोग RAM upgrade करना चाहते हैं तो DDR4 3200 megahertz और 2.5 SATA hard drive या SSD आप लोग कर सकते हैं। मैं अभी आपको ऑन करके बायोस में दिखा देता हूँ कि 512 NVMe है और एक हज़ार G B one T B, एक हज़ार जी बी या वन टी बी आपका ये SSD है। तो इस तरीके से आप लोग भी अपग्रेड कर सकते हैं। हम लोग बायोस में देख लेते हैं पहले कि डिटेक्ट किया है या नहीं किया है। ये देखिए दिखा रहा है W W D blue SATA एक हज़ार जी बी और सैमसंग का इसमें लगा हुआ है पाँच सौ बारह जी बी, पाँच सौ बारह जी बी का। देखिए SSD भी दिखा रहा है और सिस्टम मेमोरी जो दिखा रहा है वो सोलह जी बी दिखा रहा है, वो एम बी में वैल्यू लिखा हुआ है, इसके लिए ऐसा है। ओके, इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching this video.